तो दोस्तों आज हम बात करेंगे tribal chief Roman Reigns versus Gunther के बारे में। अगर इन दोनों बाहुबलियों का मैच हुआ तो इस मैच के अंदर कौन जीतेगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आरजे और आप देख रहे हो RJ wrestling fans. जैसे कि मैं कह रहा था दोस्तों, intercontinental champion Gunther versus undisputed champion Roman Reigns का मैच अगर चैंपियन वर्सेस चैंपियन का हो जाए तो इस मैच के अंदर कौन जीतेगा उससे पहले जान लेते हैं इनकी हाइट और वेट के बारे में। तो गुंथर की हाइट है छः फुट चार इंच और उनका वेट है एक सौ बीस केजी। दूसरी तरफ बात करें ROMAN REIGNS की, तो ROMAN REIGNS की हाइट आती है छः फुट तीन इंच और उनका वेट है एक सौ बीस केजी, यानी कि हाइट और वेट के मामले में ये दोनों खिलाड़ी एक दूसरे को बराबर की टक्कर देते हैं। अब बात करते हैं इनके चैंपियनशिप बेल्ट के बारे में। तो GUNTHER former United Kingdom champion रह चुके हैं और करंट इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन रह चुके हैं, वो भी WWE के लॉन्गेस्ट रेनिंग इंटरकॉन्टिनेंटल एवर। अब बात करते हैं ROMAN REIGNS के बारे में। तो ROMAN REIGNS WWE के अंदर ग्रैंड स्लैम चैंपियन रह चुके हैं और longest reigning universal heavyweight championship का भी तक उनके पास है। तो यहाँ पर चैंपियनशिप के मामले में काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाते हैं tribal chief Roman Reigns Gunther से। तो दोस्तों अब बात करते हैं इनके फाइनल डिसीजन के बारे में। अगर इन दोनों बाहुबलियों का मैच WWE के रिंग के अंदर हो गया तो इस मैच के अंदर तहलका और धमाका मचना तो तय है। रिंग के अंदर ये दोनों खिलाड़ी भौकाल मचा देंगे, एक दूसरे को हिला कर रख देंगे, एक दूसरे को हराने के लिए गुंथर क्लोज लाइन लगा देगा ROMAN REIGNS को, पावर बॉम्ब भी लगा देगा ROMAN REIGNS को, लेकिन उस पावर बॉम्ब का कुछ भी यूज़ यानी कि कुछ भी असर नहीं होने वाला ट्राइबल चीफ ROMAN REIGNS के ऊपर। उसके थोड़ी देर बाद GUNTHER पूरी जान लगा देंगे ट्राइबल चीफ को हराने के लिए, लेकिन ट्राइबल चीफ के पास है दो बंदे, सोलो सिकोआ और जिमी ऊसो। जिमी ऊसो इस मैच के अंदर एंटर करेंगे, सोलो सिकोआ स्पिनिंग सोलो लगा देंगे GUNTHER को, उसके बाद जिमी ऊसो फ्लैश लगा देंगे, उसके बाद सुपरमैन पंच आएगा कड़क ROMAN REIGNS की तरफ से, खतरनाक स्पीयर, गिल्टी चौक और इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन GUNTHER को धराशायी करेगा ट्राइबल चीफ ROMAN REIGNS, जो कि है अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल हैवीवेट चैंपियन, और यहाँ पर ट्राइबल चीफ की जीत होगी। तो दोस्तों ये मेरा ओपिनियन है, आपका ओपिनियन आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए SUBSCRIBE.